हेलो एवरिवन आज हम बनाने जा रहे हैं कद्दू की सबजी फिल्कुल ढवा इस्टाइल में यह चटपटी से सब्जी सबको बहुत पसंद आती है तो जब भी आपको ढवा इस्टाइल का खानी हो पूरी सब्जी तो इस तरीके से बनाईए आप सभी को बहुत पसंद आग जिनको हम कोडा भी कहते हैं इसका टेस्ट थोड़ा सा मीठा पन लिए हो होता है जब इसकी हम सब्जी बनाते हैं तो इसमें हमें तीखा मीठा खटा सभी तरह का चटपटा टेस्ट आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है तो सबसे पहले हम कद्दू की सीट को निकाल ले कि यह था जाने गरें तो पहले इसकी फचोंदी करेंगे तो टो रूषिक जो दो करें अलीज है लेकिन हम क्योंकि डाज़ा सबादा जा रहे हैं उनको नहीं निकालेंगे तो पहले एक एक इंच की लंबायं में हम इनको कर लेते हैं आए मैं ने कर जाते हैं तो सारी सबसे पहले हमें कड़ाए लेंगे उसमें 2 टेबल स्पून मस्टर्ड डालेंगे मस्टर्ड ऐल इस सबजी के लिए बहुत ही अच्छा होता है इसका टेश्ट बहुत ही अच्छा आता है तो पहले दो लाल मिर्च साबुत हमें डाल करेंगे और इसमें हम डालेंगे आर्दस दाने मेथी के आदा चमच जीरा और पलोजी वन फोर्थ और वन फोर्थ डालेंगे इसमें सौंप और राय के कुछ दाने इन्हें डालेंगे दो पिंच डालेंगे हीन, हीन से खुजबू बहुत अच्छी आती है अब सारी सब्सक्राइब को हम इसमें एड़ कर देंगे अब सब्सक्राइब को अच्छी तरीके से सब तरफ से चला लेंगे ताकि यह तेल में अच्छे से मिट्स हो जाएँ अब इसमें दो हारी मिर्चे काट करके हम डाल देंगे और एक चमच नमक डालेंगे नमक आप अपने टेस्ट के कार्डिंग कम जादा कर लिजिए मिर्चे भी अगर आप कंग खाते हैं तो कम ही डालिए और अगर जादा खाते हैं तो थोड़ी से बढ़ावे लिजिए अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाडर डालेंगे वन फोर्थ वैसे तो इनका यलो कलर नेचुरल बहुत ही अच्छा लगता है लेकिन थोड़ा से इनको हम अच्छा लुक देने के लिए हल्का सा हल्दी डालेंगे और इन्हें ढख करके पकाएंगे चार से पाच मिनट तक सबजियों में देखिए हमने विल्कुल भी पानी नहीं डाला था फिर भी सबजियों में बहुत अभी पानी है आप इन्ही पानी की मदब से हम इन सबजियों को गलने तक पकाएंगे सबजे आ देखिए हमारी 5-10 minutes रोग गया है अब पक गई है अच्छी से गल गई है अब तो खटब डालने के लिए हम आमशूर डाला है आप चाहे तो टमाडर भी डाल सकते हैं और कलर के लिए डाल देंगे यहां पे आदा चमच लाल मिर्च पाडर अगर आप ज्यादा तीखा ने खाना पसंद करते हैं तो यहां पर कस्मीरी मिर्च पाडर डाले या फिर इसको आ अब यहां के पत्ति डाल देंगे और इन सबुको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह बहुत ही अच्छे से सब्जी दिखे है हमारी अच्छे से पक करके गलकर तयार हो गई है सवर करने के लिए रेडी है तो चलिए नहीं एक बॉल में निकाल लेते हैं इस बड़ी जीजी जो देखने में लाजवाब लगी रहे, खाने में बहुत ही बढ़िया है, तो जब ही आपको अधावा इस्टाइल खानी हो, रेस्टोरेंट इस्टाइल पूरी सब्जी तो इस तरह से कतुखी सब्जी बनाईए, आप सबको बहुत पसंद आएगी, अगर वीडियो पसंद आ